नमस्कार, इनखबर में आपका स्वागत है। 5 दिसंबर को जयपुर में राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की जिस तरीके से घर में घुस करके जान ली गई, जयपुर पुलिस के सामने सबसे बड़ी चुनौती है कि इस घटना को किसने अंजाम दिया। क्या कुख्यात गैंगस्टर Lawrence Bishnoi गैंग का हाथ है या बिश्नोई गैंग के नाम को लेकर के किसी दूसरे गैंग ने कर दिया है कांड। इसमें आनंदपाल जो कुख्यात गैंगस्टर था, उसकी बेटी चीनू का भी नाम आ रहा है। पुलिस तलाश रही है सबसे पहले उन दो शूटर्स को, Nitin Fauji and Rohit Rathod को। दोनों फरार हैं, जब तक वो नहीं मिलेंगे तब तक राज नहीं खुलेंगे। इसको लेकर के पुलिस पर काफ़ी दबाव है, आंदोलन हो रहे हैं। इस बीच एक खबर गोगामेड़ी के घर से आ रही है कि उनकी तीन पत्नियां थीं। एक पत्नी से तलाक हो गया था, वो हरियाणा पुलिस में थी, इसके बावजूद वो गांव गोगामेड़ी में रह रही थी। और दो पत्नियां और हैं, एक पत्नी शीला भाद भादरा में रहती हैं और दूसरी जो sapana soni है वो जयपुर में फ़िलहाल गोगामेड़ी के साथ जिस घर में ये कांड हुआ है उसी में रह रही थी। शीला गोगामेड़ी की दो बेटियां भी हैं। जैसे ही ये कांड हुआ, माँ बेटी भीड़ के सामने आई और उन्होंने ललकारा कि हम संभालेंगे राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना की कमान, चुप नहीं बैठेंगे। उन्होंने अपने राजपूत भाइयों का आह्वान किया, आज हमारी बारी है, कल आपकी आ सकती है, मौका है खड़ा होने का। भीड़ जुट गई और आंदोलन का ऐलान हो गया। पुलिस प्रशासन को झुकना पड़ा, कुछ उनकी मांगें मानी और जल्द गिरफ्तारी का आश्वासन दिया। लेकिन अब जो उनके घर के अंदर लड़ाई छिड़ी है उसका जवाब किसी के पास नहीं है। शीला कह रही हैं कि वो कमान संभालेंगी। जब उनसे सवाल पूछा गया कि जो sapana soni है, जो कह रहे हैं कि वो उनकी पत्नी है, कह रहे हैं कि उनके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है। यानी कि जो उनकी विरासत है, चाहे प्रॉपर्टी हो या करणी सेना की कमान, उसके लिए shila shekhawat और उनकी बेटी तैयार हैं। और इधर sapana soni जो हैं वो भी अपना दावा ठोक रही हैं। वो बाकायदे एक इंटरव्यू में कह रही हैं कि वो उनकी पत्नी हैं, 10-12 सालों से रह रही थी। अब जो जानकारी सामने आ रही है उसके मुताबिक sapana soni जो है वो बताया जा रहा है कि लिव इन में रह रही थी। तो लिव इन के लिए क्या कोई वैधानिक अधिकार है? अपने देश में इसको लेकर के कोई क्लियर कट कानून नहीं है। आगे चल कर के परिवार में पत्नियों के बीच में जो लड़ाई छिड़ी है ये नया मोड़ ले सकती है।
sapana soni और शीला गोगामेड़ी के बीच में ये बात अभी से जो है होने लगी है कि कौन बनेगा उत्तराधिकारी, कौन संभालेगा उनकी विरासत, इस पे जो है जंग हो रही है। रही बात पहली पत्नी shakuntala की, तो उनके बारे में ये खबर है कि उनसे उनका तलाक हो गया था और उसके बाद ही शीला से उनकी शादी हुई थी। अब shakuntala अभी तक उस तरीके से मुखर होकर के सामने नहीं आई है कि तलाक हुआ था, फिर वो उनके गांव में, उनके घर में कैसे रह रही थी, ये असल बात है जानने की। और यदि तलाक हो गया तो वहाँ से उनका राइट ख़त्म हो गया, लेकिन इन दोनों में जो है राइट्स को लेकर के लड़ाई बढ़ती हुई सी दिख रही है। अब ये बात दीगर है कि अभी उनकी चूँकि जान गई है, इसलिए सबका फोकस इस बात पर है कि कैसे जल्दी से जल्दी जो शूटर्स हैं उनकी गिरफ्तारी हो, लेकिन जो संकेत मिल रहे हैं कि बात आगे बढ़ेगी। जैसे इसको लेकर के अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.